स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। Western Coalfields Limited WCL की तरफ से 800 से ज़्यादा पोस्ट पे ITI पास आउट कैंडिडेट्स के लिए अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी आई थी, जिसका नोटिफिकेशन 7 अगस्त 2023 को ही जारी किया जा चुका था। लेकिन उसके जो फॉर्म भरने स्टार्ट होने थे वो 1 सितंबर से स्टार्ट होना था। तो आज आज यानी कि आज तो 2 तारीख हो गई, कल से ही फॉर्म भरने स्टार्ट हो चुके हैं। जैसा हमने आपसे प्रॉमिस किया था वैकेंसी के बारे में बताते टाइम भी कि जैसे फॉर्म भरना स्टार्ट होगा आप सबको मोबाइल फ़ोन से फॉर्म कैसे भरें उसका एक वीडियो आपको मिल जाएगा डिटेल में। तो अगर आप लोग भी यहाँ एलिजिबल होते हैं और फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं Western Coalfields Limited में, तो आप भी ये फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट पे आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन पहले ही जारी हो गया था। यहाँ पे अभी ऑनलाइन अप्लाई करने का लिंक भी आ चुका है। तो चैनल पर नए हैं तो आपसे एक रिक्वेस्ट, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा, जिससे आपको सभी तरह की इन्फॉर्मेशन और अपडेट मिलती रहे। And tech study ITI Telegram channel को भी ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पे भी सभी तरह की अपडेट हम आपके साथ शेयर करते रहते हैं। और वीडियो को बिना आपके लाइक किए कहीं भी नहीं पहुँचेगा, तो प्लीज़ लाइक वाला बटन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। तो ये है यहाँ पे नोटिफिकेशन Western Coalfields Limited का। एक बार आपको हम फिर से दिखा दें कौन कौन से ट्रेड यहाँ पे एलिजिबल होंगे। देखिए इसमें अलग अलग एरिया के लिए वैकेंसी है, ध्यान दीजिएगा। यहाँ आप देख सकते हैं डब्ल्यू सी एल का एक बलारपुर एरिया है, चंद्रापुर है, वाणी नॉर्थ है, वाणी एरिया है, माजरी है, अमरेर है, ना, आ, नागपुर है, ठीक है। इसी तरह स्किल डेवलपमेंट नागपुर है, पेंच एरिया है, कान्हान है, पाथाखेरा, ये टोटल आपकी वैकेंसी है। अब जिस एरिया में जो वैकेंसी वो आपको सबसे पहले देख लेना है और एरिया वाइज एक एरिया के लिए आप ही अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे सभी जगहों से आप नहीं भर पाएंगे फॉर्म। तो टोटल 815 वैकेंसी है, जिसमें आपके आईटीआई के COPA, fitter, electrician, welder, surveyor, mechanic diesel, wireman, draftsman civil, pump operator, turner और मशीनिस्ट ट्रेड अप्लाई कर सकते हैं। और एक ऐसी वैकेंसी जिसमें 10वीं पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं वो है सिक्योरिटी गार्ड अप्रेंटिसशिप की, जिसकी टोटल 60 पोस्ट है। स्किल स्किल डेवलपमेंट छोड़ के बाकी सभी जगहों पे इसकी भी वैकेंसी निकाली गई है। और यहाँ अप्लाई करने के लिए सबसे पहले तो आपको apprenticeship India dot G O V dot in पर रजिस्ट्रेशन कर लेना है, क्योंकि वहाँ का जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो आपको फॉर्म भरते टाइम देना पड़ेगा। एंड यहाँ आईटीआई के ट्रेड सारे मेंशन कर दिए गए। एन सी वी टी या एस सी वी टी से अगर आप हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं आसानी से। एज लिमिट यहाँ पे 16 सितंबर को काउंट होगी, जिसमें 18 से 25 साल आपकी एज लिमिट रखी गई है। छूट आपको एस सी एस टी को 5 साल की और ओ बी सी कैंडिडेट को 3 इयर्स की यहाँ पे छूट जो है वो मिल जाएगी। स्टाइपेंड यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसके बारे में हमने पहले भी बता दिया था, ये आपका स्टाइपेंड यहाँ पे रखा गया है। जो मेन हम चीज़ आपको बताना चाह रहे हैं फॉर्म अप्लाई स्टार्ट करने से पहले कि यहाँ जो प्रेफरेंस मिलेगा, सबसे पहले ऐसे कैंडिडेट को प्रेफरेंस मिलेगा जो उस डोमिसाइल, जो उस डिस्ट्रिक्ट के डोमिसाइल होंगे जहाँ पे वो इस्टेब्लिशमेंट सिचुएटेड है, ठीक, पहले उनको यहाँ पे मिलेगा। इसके बाद उस स्टेट के अदर डिस्ट्रिक्ट को यहाँ पे प्रेफरेंस मिलेगा, ठीक है, सेकेंड प्रेफरेंस। इसके बाद जो थर्ड प्रेफरेंस है वो बाकी जो आउटसाइड स्टेट हैं उनको मिलेगा। मतलब अप्लाई तो ऑल इंडिया कैंडिडेट कर सकते हैं, लेकिन ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पे जैसे मध्य प्रदेश में जो है पहले मध्य प्रदेश के उस ज़िले को मिलेगा, फिर पूरे मध्य प्रदेश के अलग अलग ज़िलों को मिलेगा, उसके बाद इंडिया के बाहर, सॉरी इंडिया के बाहर नहीं, मध्य प्रदेश के जो बाहर के स्टेट हैं, इंडिया के जो अदर स्टेट्स हैं, उनको यहाँ पे जो है मौका दिया जाएगा। तो ये यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा, ये पिछली बार भी यही रखा गया था। अब आइए चलते हैं डायरेक्ट फॉर्म अप्लाई करने के प्रोसेस पे। नोटिफिकेशन हम आपको टेलीग्राम पे शेयर कर देंगे, वहाँ पे आप लोग इसको अच्छे से देख लीजिएगा एक बार। तो फॉर्म अप्लाई करने के लिए क्लिक here to apply पे क्लिक करते हैं। जैसे इस पर आप अप्लाई करेंगे आपके सामने इस तरह से एक दूसरा पेज जो है वो ओपन हो जाएगा। इस पेज पे आपसे लॉगिन डिटेल पूछी जाएगी जो कि आपके पास पहले से नहीं रहेगी। सबसे पहले आपको न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है। जैसे आप न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे अब आपसे सबसे पहले आपका यहाँ पे ईमेल आईडी पूछा जाएगा। आप अपनी ईमेल आईडी को यहाँ पे एंटर कर लेंगे। ईमेल आईडी के बाद आपको अपना यहाँ पे नाम एंटर करना है, तो आप अपना यहाँ पे नाम एंटर कर लेंगे। जो आपका नाम होगा फुल नेम आप एंटर करेंगे। नेक्स्ट आपसे यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ पूछी जाएगी, तो डेट ऑफ बर्थ आपका जो टेंथ की मार्कशीट में है उसे आप यहाँ पे सही सही इंटर करेंगे। फिर आपको फादर्स नेम एंटर करना है। नेक्स्ट आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है। फिर अप्रेंटिसशिप का रजिस्ट्रेशन नंबर आपको एंटर करना है, जो आपका हो आप सही सही देख के एंटर कर लेंगे। नेक्स्ट आपको एक कैप्चा एंटर करके सबमिट कर देना है। यहाँ देखिए रजिस्ट्रेशन आपका हो गया। आपका ईमेल आईडी, आपका यूज़र नेम रहेगा और आपका पासवर्ड जो हो आपका मोबाइल नंबर रहेगा। इसके थ्रू आपको लॉगिन करना है। जैसे आप यहाँ पे लॉगिन करेंगे पांच स्टेप में आपको फॉर्म कंप्लीट करना है। अब सबसे पहले बेसिक डिटेल आपको फिल करनी, तो यहाँ आपको अपना ट्रेड जो है वो फिल करना है। तो चलिए ट्रेड हम यहाँ पे कोपा रख लेते हैं। अब कोपा के बाद आपसे पूछेगा आप कौन से इस्टेब्लिशमेंट में अप्लाई करना चाहते हैं, कोई एक ही आप चूज कर सकते हैं, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो जो आपको एक चूज़ करना हो जिसमें आप वैकेंसी ज़्यादा देखें उसको आप चाहें तो कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे अगर हम बात करें तो कोपा की वैकेंसी सभी जगहों पे है, तो आप कोई भी एरिया यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे हम स्किल डेवलपमेंट सेंटर नागपुर रख लेते हैं उसको। नेक्स्ट यहाँ पे हमारी बाकी डिटेल्स आ गई। अब यहाँ पे अपना जेंडर आपको चूज कर लेना है। डेट ऑफ एनरोलमेंट, अब यहाँ डेट ऑफ एनरोलमेंट ये है कि select date of enrolment at apprentice, जो अप्रेंटिसशिप पोर्टल है ना उस पर आपने कब इनरोल किया वो डेट आपको यहाँ पे मेंशन करनी है। ये डेट आप अपनी प्रोफाइल जब अप्रेंटिसशिप इंडिया वाली देखेंगे तो उस पर दिखाती है आप कब से वहाँ पे यूजर हैं, वो डेट आप यहाँ पे डाल दीजिएगा। फिर आपको अपना आधार नंबर इंटर करके सेव एंड कंटिन्यू करना है। जैसे आप सेव करेंगे अब आपसे यहाँ पे आपका एड्रेस पूछा जाएगा, permanent address and present address, अगर दोनों सेम हैं तो आप सेम पे क्लिक कर सकते हैं, अदरवाइज़ दोनों आपको यहाँ पे इंटर करना पड़ेगा। नेक्स्ट आपको यहाँ अपनी कैटेगरी चूज़ करनी है। कैटेगरी यहाँ पे हम ओबीसी चूज़ करके फॉर्म भरेंगे, जिससे कि यहाँ पता चल सके कि आगे सर्टिफिकेट अपलोड मांगा जाएगा नहीं। कैटेगरी ओबीसी चूज़ करने पे आपको सर्टिफिकेट नंबर, उसकी डेट और इशूइंग अथॉरिटी कौन है वो यहाँ पे लिखना पड़ेगा। तो इस तरह से सर्टिफिकेट का अपना आप डिटेल दे दीजिएगा, इशूइंग अथॉरिटी डेट क्या है, उसका सीरियल नंबर क्या है, देने के बाद आप सेव एंड कंटिन्यू कर सकते हैं। अब यहाँ आता है आपका थर्ड स्टेप, जिसमें आपको एजुकेशनल डिटेल देना है। तो सबसे पहले एजुकेशनल डिटेल में यहाँ पे आप आईटीआई वाला अगर भरना चाह रहे हैं पोस्ट, जैसा हमने कोपा चूज किया, नॉन आईटीआई में आपका क्या है यहाँ पे जो सिक्योरिटी गार्ड की पोस्ट थी, तो सबसे पहले यहाँ पे आप नॉन आईटीआई का भी जो क्वालिफाइंग डिटेल है आप वो भी दे सकते हैं यहाँ पे।
लेकिन हम क्योंकि आईटीआई वाला भर रहे हैं फॉर्म तो आईटीआई में जाएंगे। अब यहाँ पे आपको क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन जो है उसका पूरा जो डिटेल है वो देना है यहाँ पे। तो चलिए दे लेते हैं वो डिटेल। देखिए यहाँ एग्जाम पास में आप क्या लिखेंगे, आईटीआई। अब यहाँ ब्रांच या ट्रेड आपको लिखना है, जो आपका ब्रांच या ट्रेड हो उसको आप लिख देंगे। अगर नॉन आईटीआई में भर रहे हैं तो आप सभी सब्जेक्ट के यहाँ पे नाम लिखेंगे, ठीक। बोर्ड या यूनिवर्सिटी, अब आपका एनसीवीटी है तो आप एनसीवीटी लिखेंगे, एससीवीटी है तो एससीवीटी लिखेंगे। एफिलिएशन में भी सेम चीज़ पूछ रहा है तो आप सेम चीज़ लिख सकते हैं। यूनिवर्सिटी या बोर्ड में भी आपको वही लिखना है, या आप चाहें तो डीजीटी भी लिख सकते हैं, लेकिन आप एनसीवीटी ही लिखिएगा। डेट ऑफ पासिंग आपका जो रिजल्ट होता है ना उस पर लिखा होता है आपने कब उसको पास किया है, वो आप यहाँ पे दे सकते हैं। जैसे हमने मान लीजिए दे दिया 2020 सितंबर में, 14 सितंबर, जो आपका डेट हो उसको आप देंगे। कोर्स का ड्यूरेशन क्या था, तो वन ईयर का होता है कोपा, तो वन ईयर, इलेक्ट्रीशियन वगैरह होगा तो टू ईयर्स आप डालेंगे। परसेंटेज आपका कितना बना है तो उसको डेसिमल के दो अंकों तक देना, वो आप दे देंगे। Whether obtained or registered as apprenticeship in apprenticeship training previously at any organisation, तो इसे आप यहाँ पे नो कर देंगे, अगर आप किए हैं तो करेंगे। Whether pursuing any regular course, अगर कर रहे हैं तो आप इनएलिजिबल हो जाएंगे, इसे आप नो कर देंगे। सेव एंड कंटिन्यू करेंगे। जैसे आपने सेव कर लिया, अब देखिए यहाँ पे आपसे फ़ोटो सिग्नेचर इसको अपलोड करना है, जेपीजी फॉर्मेट में आपको अपलोड करना है, सिर्फ और सिर्फ वही एक्सेप्ट यहाँ पे किया जाएगा। इन केस आपको कोई डिफ़िकल्टी होती तो आप इस पर मेल भी कर सकते हैं फ़ोटो सिग्नेचर अपलोड करने में। तो चलिए सबसे पहले अपलोड कर लेते हैं। फ़ोटो सिग्नेचर अपलोड हो चुका है। अब यहाँ पे प्रीव्यू का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। प्रीव्यू में फ़ोटो सिग्नेचर एक बार ज़रूर मिला लीजिएगा आपका सही से अपलोड हुआ है कि नहीं, क्योंकि उस वाले पेज पे आपको प्रीव्यू नहीं दिखेगा। अगर आपको लगता है सब कुछ ठीक है तो अब आप क्या कर सकते हैं, फाइनल सबमिट पे क्लिक कर सकते हैं। जैसे आप फाइनल सबमिट करेंगे आपका फॉर्म यहाँ सबमिट हो जाएगा। फॉर्म बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, यहाँ पे कोई आपको फ़ीस नहीं पे करनी किसी भी कैटेगरी को। यहाँ पे आप चाहें तो अपना जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसको क्लिक करके डाउनलोड करके सेव करके रख लीजिएगा, क्योंकि इन फ्यूचर जब डीवी होगा आपका तो आपको एप्लीकेशन फॉर्म का प्रिंट आउट लेके जाना होगा। इस तरह से आपके फॉर्म का जो पीडीएफ है वो डाउनलोड हो जाएगा या आपका एप्लीकेशन नंबर रहेगा, इसको आप लोग सेव करके रख लेंगे। तो ये थे सिंपल स्टेप्स जिससे आप अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, आसानी से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और अगर कोई डिफ़िकल्टी आपको आ रही, कोई भी दिक्कत आ रही तो आप लोग ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। बात कर लें इस अप्रेंटिसशिप के फ़ायदे की, तो देखिए हर एक अप्रेंटिसशिप का कुछ अपना फ़ायदा होता है। जैसे इसका सबसे बड़ा फ़ायदा आपको एक एनएसी यानी नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट मिलेगा, जिसके बेसिस पे आप जो है कुछ गवर्नमेंट जॉब्स आती हैं जिसमें आईटीआई के साथ अप्रेंटिसशिप मांगा जाता है, जैसे इंडियन नेवी में ट्रेड्समैन स्किल्ड की, बीईएल में टेक्नीशियन की, उन सब में आप अप्लाई कर सकते हैं। आने वाले टाइम में और भी डिपार्टमेंट ऐसी वैकेंसीज निकालेंगे। सेकंड है, कई बार वेस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड या कोलफील्ड लिमिटेड में जब वैकेंसी आती है तो उसमें भी ये मांगा जाता है कि अगर आपके पास कोलफील्ड का, माइंस का, इन सब का एक्सपीरियंस है, वन ईयर की अप्रेंटिसशिप है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, तो उसमें आपको वेटेज मिल सकता है।
थर्ड वेटेज आपका ये है कि इस अप्रेंटिसशिप के बाद आपके पास जो सर्टेन अमाउंट ऑफ पैसा एक साल तक आपको मिलेगा, साथ में आप कुछ सीखेंगे, उस पैसे का आप यूटिलाइज़ कर सकते हैं अपनी पढ़ाई वगैरह में, ऑनलाइन कोर्सेज परचेज करने में, इन सब में। तो सोच समझ के आप लोग जो है यहाँ पे फॉर्म भरिएगा एंड अगर सिलेक्शन होता है तो आप अप्रेंटिसशिप कर सकते हैं कोल फील्ड से, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं। बट ये अप्रेंटिसशिप का बेनिफिट आपको रेलवे वगैरह में नहीं मिलेगा। एंड जो लोग इस डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं जहाँ से वैकेंसी आई है, उनके लिए कहीं ना कहीं थोड़ा सा ज़्यादा बेनिफिट, उनका सिलेक्शन थोड़ा सा यहाँ पे आसान रहेगा। लेकिन पिछली बार बहुत सारे कैंडिडेट बाहर के स्टेट के भी इसमें सेलेक्ट हुए थे, तो आप सब लोग फ्री ऑफ कॉस्ट फॉर्म है अप्लाई कर सकते हैं। Thank you very much, ख्याल रखिएगा अपना। मिलते हैं अगले अपडेट के साथ अगले वीडियो में। Thank you.